हेलो फ्रेंड्स, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम double Katori blouse की कटिंग देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए, जो चेस्ट साइज हम तैयार करेंगे वो 40 इंच है और ये स्लीव्सलेस ब्लाउज़ है, यानी हमें इसमें बाजू अटैच नहीं करना है। तो सबसे पहले हम अपना बैक पार्ट कट करेंगे। बैक पार्ट की कटिंग हम डायरेक्ट कपड़े पे करेंगे। कपड़े को हमने लंबाई की साइड से डबल फोल्ड में बिछा लिया है। इस तरीके से डबल फोल्ड में सेट कर लेना है। अब यहाँ से देखिए, चेस्ट का चौथा भाग लेना है। चेस्ट 40 इंच है तो 40 का चौथा भाग लेंगे 10 इंच और पौने दो इंच के बराबर हमने यहाँ पे सिलाई मार्जिन रखा है। सिलाई मार्जिन आप डेढ़ इंच से दो इंच तक रख सकती हैं। अब नीचे की साइड से एक सीधा निशान लेके कपड़े को सीधा कर लेना है। अब यहाँ से हमें नीचे की साइड फोल्ड करना है। ये हमारा कॉटन फैब्रिक है तो इसके लिए हम फोल्ड के लिए यहाँ से मार्जिन छोड़ लेंगे। यहाँ पे जो हमने मार्जिन लिया है फोल्ड के लिए वो सवा एक इंच लिया है, यानी वन पॉइंट टू फाइव इंच। अब यहाँ से लेंगे लंबाई। तो यहाँ पे देखिए, लंबाई जो ब्लाउज़ का लंबाई यहाँ पे तैयार लंबाई है वो है पंद्रह इंच। तो यहाँ पे आधा इंच हम बढ़ा के लेंगे, यानी साढ़े पंद्रह इंच रखेंगे। लंबाई आप अपनी हाइट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकती हैं। जो भी आप लंबाई ले रही हैं उसमें आपको एक इंच बढ़ा के लेना है। अगर आप कॉटन फैब्रिक बना रही हैं तो नीचे से तुरपाई के लिए अलग से आप फैब्रिक इस तरीके से छोड़ सकती हैं। अब इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे हम अपना शोल्डर लेंगे। शोल्डर है पंद्रह इंच, पंद्रह का हाफ कर लेंगे तो पंद्रह का हाफ होगा यानी साढ़े सात इंच, सेवन पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ से हम साढ़े सात इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ पे बाजू अटैच नहीं करना है तो शोल्डर हम अपना फुल रखेंगे। यहाँ से भी साढ़े सात इंच पे निशान लगा लेंगे। अब फ्रेंड यहाँ पे देखिए, आर्म होल जो है वो आर्म होल हम यहाँ पे रखेंगे साढ़े छः इंच पे। यहाँ पे जो हमें आर्म होल तैयार करना है वो पूरी फिटिंग के साथ तैयार करना है, यानी बिल्कुल भी आर्म होल पे लूजिंग नहीं है और काफ़ी टाइट आर्म होल तैयार करना है। तो हमने साढ़े छः इंच लिया है। फ्रेंड अगर आप नॉर्मल आर्म होल तैयार करना चाहती हैं अच्छी फिटिंग से तो आप इसको सात इंच रखिएगा। हम अपने कस्टमर के हिसाब से इस आर्म होल को ले रहे हैं। आप सात इंच पे आर्म होल रखिएगा, आपके आर्म होल की जो फिटिंग है वो परफेक्ट आएगी। अब यहाँ से हम शोल्डर की चौड़ाई लेंगे तो शोल्डर की चौड़ाई यहाँ पे रखेंगे सवा चार इंच। शोल्डर हमें चौड़ा तैयार करना है तो यहाँ से हम सवा चार इंच लेंगे। यहाँ पे जो तैयार शोल्डर होगा वो सवा तीन इंच होगा। दोनों साइड में हमारा सिलाई मार्जिन जाने के बाद ये सवा तीन इंच के लगभग ये शोल्डर तैयार हो जाएगा। शोल्डर आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा कर सकती हैं। तो यहाँ से हमने सवा चार इंच शोल्डर रखा है। पीछे का गला रखेंगे दस इंच, तो साढ़े दस इंच पे निशान लगाएंगे। आधा इंच अपना सिलाई मार्जिन रखेंगे और ऊपर की साइड जितना हमारे गले पे फैलाव है सेम उतना ही हम नीचे की साइड भी यहाँ पे फैलाव दे देंगे, यानी सवा तीन इंच है तो सवा तीन इंच रखेंगे और इस निशान को इस तरीके से सीधा करते हुए बॉक्स बना लेंगे।
अब अपने गले का शेप ले लेना है। तो यहाँ पे हमें गोल गला बनाना है तो गोल गले का शेप देंगे। अब चेस्ट का चौथा भाग लगा लेंगे। तो चेस्ट का चौथा भाग है दस इंच। और यहाँ से नीचे से कमर का देखेंगे, कमर चौंतीस इंच है, चौंतीस का चौथा भाग लेंगे, वो होगा हमारा साढ़े आठ इंच यानी एट पॉइंट फाइव इंच। एक इंच रखेंगे डॉट के लिए और पौने दो इंच सिलाई मार्जिन। अब इस निशान को सीधा कर लेंगे, इस निशान को भी आपस में मिला देंगे। ये हमारा साइड का निशान लग गया है। अब अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे। डॉट पॉइंट लगाएंगे साढ़े दस इंच पे। पीछे का जो डॉट लगता है वो चेस्ट का चौथा भाग होता है और एक आधा इंच उसमें सिलाई मार्जिन रखते हुए आपको डॉट लगा लेना है। आगे की साइड से साढ़े चार इंच का हम यहाँ पे दूरी रखेंगे यानी फोर पॉइंट फाइव इंच। ऊपर से हमने टेन पॉइंट फाइव इंच लिया है। आधा आधा इंच दोनों साइड में हम अपना डॉट ले लेंगे जो हमने एक इंच बढ़ा के लिया है। इस निशान को यहाँ से सीधा लेंगे क्योंकि यहाँ पे हमें फोल्ड करना है तो यहाँ पे सीधी सिलाई लेंगे। तो ये हमारा निशान लग गया है। अब यहाँ पे देखिए अपर चेस्ट की फिटिंग दे देंगे पौना इंच यानी पॉइंट टू फाइव इंच के बराबर हम यहाँ पे अपर चेस्ट की फिटिंग दे देंगे। गला डीप है और यहाँ से एक इंच की दूरी से हम अपने आर्म होल की गुलाई लेंगे। इसको हल्का सा नीचे से क्रॉस कट कर देंगे जब हम अपनी सिलाई लगाएंगे। और यहाँ पे अपना आधा इंच शोल्डर को डाउन करेंगे। यहाँ पे फुल शोल्डर है तो आर्म होल की साइड आधा इंच डाउन करेंगे। फ्रेंड आप आर्म होल सात इंच पे रखिएगा। ये आर्म होल बॉडी नाप से हम तैयार कर रहे हैं। काफ़ी टाइट आर्म होल तैयार हो रहा है। अगर आपको टाइट पसंद है तो इस तरीके से रखिएगा। अगर आपको अच्छी फिटिंग से लेना है तो सात इंच पे आर्म होल रखिएगा। ये देखिए ये हमारा साढ़े सात इंच आ रहा है। तैयार होने के बाद ये आठ सवा आठ इंच का ही आर्म होल तैयार होगा, जबकि चालीस इंच चेस्ट साइज में नौ इंच का आर्म होल तैयार होता है। तो आप अपने आर्म होल का जो निशान है वो अपने पसंद से ले लीजिएगा। थोड़ा सा आप इसको बढ़ा के रखिएगा तो ही आपकी फिटिंग अच्छी आएगी। तो यहाँ पे देखिए ये हमारे सभी निशान लग चुके हैं। अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे। अब हम अपना फ्रंट पार्ट कट करेंगे। फ्रंट पार्ट की कटिंग पहले पेपर पे करेंगे। जब भी हम कटोरी ब्लाउज़ बनाते हैं तो उसको उस फ्रंट पार्ट की कटिंग हमें पेपर पे करनी चाहिए। इससे ब्लाउज़ की फिटिंग परफेक्ट आती है, कटोरी छोटी नहीं होती है। अब यहाँ से हम लंबाई रखेंगे जितना हमने बैक पार्ट में लिया है यानी साढ़े पंद्रह इंच, तो साढ़े पंद्रह इंच रखेंगे। बेल्ट में हम अलग से फैब्रिक लेंगे तो इसके लिए हम साढ़े पंद्रह इंच ले रहे हैं। इस निशान को सीधा कर लेंगे।
अब यहाँ पे हम अपने शोल्डर की चौड़ाई रखेंगे जितना हमने बैक पार्ट में लिया है, यानी सात इंच, साढ़े सात इंच, सेवन पॉइंट फाइव इंच। यहाँ से भी साढ़े सेवन पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएंगे, नीचे की साइड भी सेम निशान लगाएंगे। आर्म होल हमने लिया है सिक्स पॉइंट फाइव इंच, तो सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे रखेंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब चेस्ट का चौथा भाग लेना है। यहाँ पे हम फ्रंट पार्ट ओपन करेंगे तो हुकाई के लिए मार्जिन छोड़ लेंगे, तो तीन पॉइंट के बराबर हम यहाँ पे मार्जिन ले लेंगे जितना हम अपनी सिलाई में दबाते हैं। अब यहाँ से इस वाले निशान से हमें चेस्ट का चौथा भाग लेना है दस इंच और पौने दो इंच सिलाई मार्जिन। कमर का निशान लगाएंगे। कमर है साढ़े आठ इंच यानी एट पॉइंट फाइव इंच, तो यहाँ पे रखेंगे और यहाँ से सिलाई मार्जिन रखेंगे पौने दो इंच यानी वन पॉइंट सेवन फाइव इंच और इस निशान को आगे की साइड बढ़ा लेंगे। अब इन दोनों निशानों को मिलाते हुए सीधा कर लेंगे। अब इसी में से हमें बेल्ट भी निकालना है, तो बेल्ट की पहले हम निशान बेल्ट का लगाएंगे। तो यहाँ से देखिए इस साइड से आगे की साइड से हम रखेंगे साढ़े तीन इंच और साइड से रखेंगे तीन इंच। इस तरीके से निशान लगा के इस निशान को इस तरीके से दोनों को मिलाते हुए तिरछा ले लेंगे। आधा इंच आगे की साइड बढ़ा के लिया है, तो इस तरीके से ये हमारा निशान तिरछा आएगा। तो ये हमारा बेल्ट का निशान लग चुका है। अब यहाँ से हम अपने शोल्डर की चौड़ाई रखेंगे, तो यहाँ पे आधा इंच शोल्डर को डाउन कर लेंगे जैसे हमने बैक पार्ट में किया है। एक इंच की दूरी से गुलाई दे देंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड, गहराई हम नहीं लेंगे। यहाँ पे आर्म होल जो है वो यहाँ पे बिल्कुल भी आर्म होल दिखाई नहीं देना चाहिए, एकदम बाजू की तरह इसको फिटिंग लेना है। तो इस तरीके से हम आर्म होल की गुलाई ले रहे हैं। थोड़ा सा हल्का सा ऊपर से हम उसको अंदर की साइड से गुलाई देते हुए इसको गोल शेप में लेंगे। इस तरीके से निशान लगा देंगे। अब यहाँ से शोल्डर की चौड़ाई सवा चार इंच और इस निशान को इस तरीके से डाउन करते हुए मिला लेंगे। अब आगे का गला देखेंगे। आगे का गला हम यहाँ पे साढ़े छः इंच तैयार रखना है, तो सात इंच रखेंगे। और यहाँ से जो फैलाव है, जितना हमारा ऊपर की साइड फैलाव है सेम उतना ही हम नीचे की साइड भी यहाँ पे फैलाव दे देंगे, सवा तीन इंच। और इन दोनों निशानों को मिलाते हुए सीधा कर लेंगे।
अब गले का शेप ले लेना है तो गले का गोल गला देना है तो गोल गला देंगे। अब यहाँ से हम अपनी कट डॉट पॉइंट लगाएंगे। डॉट पॉइंट यहाँ पे देखिए आएगा हमारा साढ़े दस इंच पे, तो साढ़े दस इंच पे निशान लगाएंगे। कटोरी ब्लाउज़ का जो डॉट पॉइंट होता है वो बॉडी नाप से लिया जाता है, तो वो हमारा आ रहा है दस इंच। आधा इंच हम बढ़ा के रखेंगे अपने ऊपर की शोल्डर की सिलाई के लिए, तो साढ़े दस इंच पे निशान लगाएंगे। कटोरी का जो साइज़ रखेंगे वो यहाँ आगे की साइड से हम रखेंगे सात इंच, सात इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ से भी हम सात इंच पे निशान लगा देंगे। आर्म होल की साइड से हम अढ़ाई इंच लेंगे और गले की साइड से हम इसको साढ़े पाँच इंच रखेंगे। आप छः इंच साढ़े पाँच इंच तक रख सकती हैं, ज़्यादा ऊपर की साइड से अगर नहीं चाहती हैं तो छः इंच भी ले लें। साढ़े पाँच इंच रखेंगे और इन सभी निशानों को मिलाते हुए यहाँ पे गोल शेप में ले लेंगे। गले की साइड से हमने लिया है five point five inch, arm hole की साइड से लिया है टू पॉइंट फाइव इंच और आगे की साइड से हमने लिया है कटोरी का जो लंबाई है वो हमने लिया है सेवन इंच। अब हम पहले अपने बेल्ट को कट कर लेंगे, कटोरी को भी कट करके अलग कर लेंगे। अब हमारा यहाँ पे देखिए, अब दूसरी कटोरी हम कट करेंगे। इस वाली कटोरी को हम दूसरे पेपर पे इस तरीके से सेट करेंगे। हम डायरेक्ट कपड़े पे भी इसकी कटिंग कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास कपड़ा कम है तो पहले हम इसका फर्मा बनाएंगे, फिर इसकी कटिंग करेंगे। इस वाले निशान तक हम इसका नाप ले लेंगे। पहले हमें इसके बराबर से इसका निशान लगाना है, फिर हम इस पर मार्जिन रखेंगे। तो यहाँ तक हमने इस निशान को लगा लिया है। अब इस पेपर को अलग रखेंगे और इन दोनों निशानों को ऐसे मिलाते हुए सीधा कर लेंगे। जहाँ पे हमारा डॉट पॉइंट था वहाँ तक हमने इस निशान को लगा लिया है। निशान को अच्छे से डार्क कर लेंगे। अब हम इस पे अपना सिलाई मार्जिन रखेंगे। तो आगे की साइड से यहाँ पे देखिए हम दो इंच लेंगे। यहाँ से हमें दो इंच लेना है, यानी आगे की साइड से टू इंच रखना है डॉट के लिए। और इस निशान को ऊपर की साइड से इस तरीके से तिरछा मिला देना है। यहाँ पे हमें ऊपर से सिलाई मार्जिन नहीं लेना है क्योंकि हमने पहले ही इसमें हुकाई के लिए मार्जिन ले लिया है। तो इस तरीके से निशान लगा देना है। अब इस साइड से आधा इंच हम यहाँ पे सिलाई मार्जिन लेंगे।
बहुत ही आसान तरीके से मैं आज आपको ये डबल कटोरी बताऊंगी। अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप इसे आसानी से बना सकती हैं। अभी इसका टोटल यहाँ पे लेंथ देख लेंगे, यानी टोटल लंबाई इसका जो आ रहा है वो दस इंच है। इसका हाफ कर लेंगे, वो होगा हमारा पाँच इंच। इस तरीके से हमें जो भी हमारी लंबाई आ रही है उसका हाफ ले लेना है, पाँच इंच पे निशान लगा देंगे। अब इस निशान को यहाँ पे देखिए इस तरीके से यहाँ से हमें डेढ़ इंच नीचे लेना है। यहाँ से हम डेढ़ इंच नीचे एक निशान लगाएंगे और इस निशान को सीधा कर देंगे। अब इसी निशान से दोनों साइड में हम इस तरीके से तिरछा इसको मिला लेंगे। इस साइड से भी इसको तिरछा मिला देंगे। तो ये हमारा निशान लग चुका है, इसकी भी हम कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारा ऊपर वाला पार्ट कट हो गया है। अब इसमें से हम अपना नीचे वाला पार्ट कट करेंगे। तो इसको हमें पहले कट कर लेना है। अब ये नीचे वाले पार्ट से ही हम अपना नीचे का यहाँ पे पार्ट कट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए किस तरीके से इसको सेट करना है और कटिंग करना है। इस वाले पार्ट को रखना है इस तरीके से और जितनी इसकी लंबाई है कटोरी की उतना हमें यहाँ पे पहले निशान लगाना है। बीच सेंटर से, पेपर के बीच सेंटर से इसको सेट करना है और यहाँ पे बराबर से निशान लगा देना है। इस तरीके से ले लेना है। अब इन दोनों निशानों को मिलाते हुए सीधा कर लेंगे और इस निशान को नीचे की साइड उतार लेंगे। इस तरीके से ले लेंगे। अब इसका भी हम बीच सेंटर निकाल लेंगे, जैसे हमने ऊपर वाले पार्ट में निकाला है। फिर हम इस पेपर को यहाँ पे सेट करेंगे। तो इससे हमें पहले सेंटर निकालना है। इस पार्ट को रखेंगे और इसका जो सेंटर है वो हम यहाँ पे ले लेंगे। इस निशान को भी हम यहाँ पे सीधा कर लेंगे। अब इस वाले सेंटर से और इस वाले सेंटर को मिलाना है, इस तरीके से नहीं मिलाना है। इसका जो हमने सेंटर लिया था उससे हमें बीच सेंटर से इसी तरीके से रखना है और इस वाले पार्ट के नीचे की साइड से इस तरीके से सेट कर देना है और यहाँ से एक इंच नीचे लेना है और इस साइड से भी एक इंच नीचे लेना है इस तरीके से। इस वाले पार्ट को रखना है और इसी वाले पार्ट से हमें एक इंच नीचे की साइड उतार लेना है और इसको इस तरीके से तिरछा मिला देना है।
अब यहाँ से देखिए, यहाँ से हम एक इंच ऊपर अब निशान लगाएंगे। इस वाले निशान से एक इंच ऊपर लेना है और इस निशान को इस निशान से तिरछा मिला देना है। इस तरीके से ये हमारा नीचे वाला पार्ट तैयार हो गया है। इसको भी हम कट कर लेंगे। तो ये हमारा दोनों पार्ट कट हो गया है। अब यहाँ पे देखिए कमर का हम नाप ले लेंगे। कमर का चौथा भाग है साढ़े आठ इंच, तो साढ़े आठ इंच रखेंगे यानी एट पॉइंट फाइव इंच। और यहाँ से एक इंच एक्स्ट्रा है तो एक इंच का हम यहाँ पे डॉट दे देंगे। दोनों साइड में आधा आधा इंच का डॉट दे देंगे। तो ये हमारा यहाँ पे ये नीचे वाला पार्ट भी कट हो गया है। ये हमारा जो पतला वाला साइड है वो आगे की साइड रहेगा और ये जो जो चौड़ा वाला साइड है वो हमारी साइड में रहेगा। तो इस तरीके से जो हमारा शेप जो है कटोरी का कट हो चुका है। आप इसकी फिटिंग देख सकती हैं। बनने के बाद ये आपको हंड्रेड परसेंट फिटिंग से आएगा, ना ही कोई पार्ट बड़ा होगा ना ही कोई आपका पार्ट छोटा होगा। एकदम परफेक्ट फिटिंग के साथ ये कटिंग हो चुका है। अब यहाँ पे हम कपड़े पे सेट करेंगे। तो ऊपर वाले पार्ट को हम उरेबी साइड से कट करेंगे। कपड़े को इस तरीके से उरेबी साइड से रखेंगे यानी कोने से सेट करेंगे और इसको बराबर से कट कर लेंगे। कहीं से भी अब हमें इस पर मार्जिन नहीं लेना है। इस तरीके से ये हमारा दो पार्ट कट हो चुका है। अब इस वाले पार्ट को देखिए इस तरीके से सेट करेंगे और जिस साइड में हमारी कटोरी अटैच होगी उस साइड में हमें आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेना है। इस तरीके से लेना है और इसको भी बराबर से कट कर देना है। ये भी हमारा दो पार्ट कट हो चुका है। अब बेल्ट को देखिए, बेल्ट को सेट करना है। दोनों साइड से आधा आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए कपड़े को इसको कट करना है। ऊपर की साइड से भी आधा इंच मार्जिन लेना है और नीचे की साइड से भी आधा इंच मार्जिन लेते हुए बेल्ट को कट करना है। इस तरीके से सेट करेंगे और बेल्ट को कट कर लेंगे। अब यहाँ इस वाले पार्ट को भी देखिए बराबर से कट करेंगे जितना बराबर हमने लिया है। तो इस तरीके से ये हमारी सभी कटिंग हो चुकी है। चलिए हम इसकी स्टिचिंग देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी कटोरी सेट करेंगे। तो फ्रेंड फुल स्टिचिंग हम नहीं बताएंगे, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है, तो आपको मेन मेन चीज़ का हम यहाँ पे स्टिचिंग बताएंगे। आर्म होल पे पाइपिंग कैसे लगाया जाता है इसके लिए आप लोगों ने कमेंट किया था कि पाइपिंग डोरी पाइपिंग लगाने का तरीका बता दीजिए कि आर्म होल पे कैसे पाइपिंग लगाया जाता है। तो पाइपिंग लगाने का भी तरीका मैं इसमें बताऊंगी, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो इस तरीके से पहले हमें कटोरी को सेट कर लेना है। ये जो हमारी पतली वाली साइड है, ये जो हमारा पतला साइड है वो हमारी आगे की साइड रहेगा और चौड़ी साइड पीछे की साइड रहेगा। इस तरीके से दोनों कटोरी को बराबर से सेट करेंगे। एक बराबर कपड़े को रखना है और इस पर सिलाई लगा देना है। आधा इंच का सिलाई मार्जिन यहाँ पे दबाते हुए हम सिलाई लगाएंगे।
कपड़े को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, बराबर से सेट करना है और इस पर सिलाई लगा लेना है। डबल सिलाई लगा देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकती हैं। अब इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे, बराबर से मिलाएंगे और आधा इंच का यहाँ पे सिलाई दबाते हुए यहाँ पे डॉट लगा देंगे। सेम इसी तरीके से दूसरी कटोरी को भी हम यहाँ पे तैयार कर लेंगे। फ्रेंड, इस तरीके से जब आप कटिंग और स्टिचिंग करेंगी आपका कोई भी पार्ट बड़ा या छोटा नहीं होगा, कहीं से भी आपको दोबारा कैंची लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एकदम परफेक्ट बराबर के बराबर आएगा और परफेक्ट फिटिंग के साथ आएगा। तो आप इसे पूरे विश्वास के साथ आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आई हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ से देखिए इस वाले पार्ट को भी हमने साइड के पार्ट को अटैच कर लिया है। सेम इसी तरीके से दूसरे पार्ट को भी हम यहाँ पे बराबर से मिलाएंगे। कपड़े को बिल्कुल खींचना नहीं है फ्रेंड, हल्का सा मशीन को उठाते हुए गुलाई पे आपको यहाँ पे सिलाई लगाना है। कपड़े को खींचेंगी तो बड़ा छोटा हो सकता है, आपको बराबर से सेट करते जाना है, सिलाई लगा लेना है। इस पर हम डबल सिलाई लगाएंगे। तो ये हमारा यहाँ पे अटैच हो गया है। अब नीचे की साइड हम अपना बेल्ट अटैच कर लेंगे। तो बेल्ट को हम देख लेंगे पहले, जो हमारी चौड़ी वाली साइड है वो आगे की साइड होगा और जो पतली वाली साइड है वो साइड में होगा। इस तरीके से सेट करेंगे। ऊपर से एक नोक की सिलाई लगा देंगे अच्छे से सेट करते हुए। तो ये हमारा एक पार्ट तैयार हो गया है। सेम इसी तरीके से दूसरे पार्ट में भी हम अपना बेल्ट अटैच कर लेंगे। तो ये हमने बेल्ट अटैच कर लिया है, हुकाई की पट्टी भी अटैच कर लिया है। गले पे हम अपना पाइपिंग अटैच करेंगे, डोरी पाइपिंग बनाएंगे। तो इसके लिए हमने अलग से फैब्रिक लिया है। फ्रेंड यहाँ पे हमारा फैब्रिक कम था तो हम अलग यहाँ पे फैब्रिक से अपना पाइपिंग तैयार करेंगे। तो पहले हमें इस तरीके से उरेबी पट्टी कट करना है और एक साइड से इसको फोल्ड कर लेना है। इस तरीके से देखिए पूरे फैब्रिक को खींचते हुए आपको फोल्ड करना है, इसको बिल्कुल भी लूजिंग ना दें। इस फैब्रिक को खींच के आप इस तरीके से एक साइड से इसको फोल्ड कर दीजिए। तो गले पे पाइपिंग लगाने का तरीका हम नहीं बताएंगे, हम आपको आर्म होल पे पाइपिंग किस तरीके से लगाएंगे सेम इसी तरीके से हमने गले पे भी लगाया है। तो पहले हम आपको आर्म होल पे लगा के बता देते हैं किस तरीके से। इसके लिए आपका कमेंट था कि आप आर्म होल पे पाइपिंग लगा के बताइए। तो यहाँ पे देखिए एक साइड से हमने इसको फोल्ड किया है और जिस साइड से हमने इसको फोल्ड नहीं किया है उसे हम इस तरीके से रखेंगे और अपना एक पाँव का गैप देते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे। फ्रेंड यहाँ पे देखिए पट्टी को बराबर से रखते जाना है और इस पे एक पैर का गैप देते हुए सिलाई लगाते जाना है। पट्टी को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, नॉर्मली आप इस पे रखते जाएं और सिलाई लगाते जाएं।
बहुत ही आसान तरीका है डोरी पाइपिंग बनाने का। अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप इसे बना सकती हैं। इसमें आपको ना ही तो मशीन की सेटिंग करनी होती है। आपके पास जो भी मशीन है, नॉर्मल मशीन है, हाथ वाली मशीन है, आप इस तरीके से आसानी से डोरी पाइपिंग बना सकती हैं। आप इसे एक बार ट्राई करके देखिएगा इस तरीके से डोरी पाइपिंग बना के। अब इसको देखिए, अगर आप बिगनर्स हैं तो इस पर पहले आप नाखून से इस डोरी को सेट कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए, इस सिलाई के ऊपर से इस तरीके से डोरी को रखना है और पट्टी को अंदर की साइड पलट लेना है। इस तरीके से पलटेंगे और यहाँ पे जो हमारा पट्टी जहाँ पे अटैच हुआ है उसके बीचों बीच हम यहाँ पे सिलाई लगाते जाएंगे। इस तरीके से डोरी को रखना है और पट्टी को अंदर की साइड पलट लेना है और बारीक डोरी हमारी बनके तैयार हो जाएगी और इस पर हमें सिलाई लगा देना है। एकदम नोक की सिलाई लगाना है। इस तरीके से जब हम आप डोरी पाइपिंग बनाएंगे, डोरी के ऊपर आपकी सिलाई भी नहीं जाएगी और आप आसानी से इस डोरी को बना के तैयार कर सकती हैं। तो आप इसे एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही आसान तरीका है डोरी पाइपिंग बनाने का। बहुत ही बारीक डोरी आपका यहाँ पे बन के तैयार हो जाएगा पूरी फिटिंग के साथ, बिल्कुल भी डोरी पे लूजिंग नहीं आएगा। तो आप यहाँ पे देख सकती हैं बहुत ही आसान तरीके से और ये झटपट बन के हमारी डोरी यहाँ पे अटैच हो चुकी है। आप यहाँ पे इसकी फिटिंग देख सकती हैं, काफ़ी बारीक डोरी बन के तैयार हुई है, डोरी पे बिल्कुल भी लूजिंग नहीं है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, डोरी को हम हल्का सा खींचेंगे, बाहर की साइड खींच लेना है दोनों साइड से, ताकि यह आर्म जो डोरी है वो अच्छी फिटिंग से ये हमारा बैठ जाए। तो इस तरीके से खींचना है और जहाँ पे हमारी गुलाई है वहाँ पे हम इसको सेट कर देंगे। थोड़ा सा हम इसको खींच के अच्छे से सेट कर लेंगे ताकि अच्छी फिटिंग से ये हमारा चिपक जाए। इसी तरीके से हमने गले पे भी अपनी डोरी पाइपिंग बना के तैयार कर लिया है। डोरी को यहाँ पे खींच देना है। आप यहाँ पे देख सकती हैं काफ़ी अच्छी फिटिंग से ये हमारा डोरी पाइपिंग तैयार हो गया है। अब यहाँ पे एक पैर का गैप देते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे और ये पट्टी को अटैच कर देंगे। आप चाहें तो इस पर तुरपाई भी लगा सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए ये इस तरीके से सेट हो गया है। अब यहाँ पे हम डोरी को टक कर देंगे, थोड़ा सा हल्का सा खींच के अच्छे से सेट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे इसको टक कर देंगे ताकि डोरी जो हम कट करें तो अंदर की साइड ना जाए। इस तरीके से हमने इसको कट कर लिया है। आप यहाँ पे इसकी फिटिंग देख सकती हैं।
ये हमारा आर्म होल पूरी फिटिंग के साथ तैयार हुआ है। तो आप यहाँ पे इसके आर्म होल की फिटिंग देख सकती हैं, काफ़ी अच्छे से ये आर्म होल तैयार हो गया है। इसी तरीके से हमने गले पे भी अपना डोरी पाइपिंग बना के तैयार कर लिया है। सेम दूसरी साइड में भी हम इसी तरीके से पाइपिंग लगा के इसको तैयार कर लेंगे। तो ये हमने दोनों साइड में अपना पाइपिंग लगा लिया है, आप यहाँ पे देख सकती हैं। अब हम अपनी साइड की फिटिंग ले लेंगे। तो जो भी आपकी फिटिंग है वो आपको साइड से दे देना है। तो जिस तरीके से ये हमारे ब्लाउज़ का फाइनल लुक तैयार हो चुका है। फ्रेंड यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जब भी आपको बेल्ट की कटिंग करना है दोनों साइड से आपको आधा आधा इंच का मार्जिन, यहाँ पे एक इंच का मार्जिन एक्स्ट्रा लेना है बेल्ट में। यानी आगे की साइड से हमने साढ़े तीन इंच लिया है तो आगे से आपको साढ़े चार इंच लेना है, पीछे की साइड से आपको चार इंच लेना है, तब जाके ये आपका ब्लाउज़ का जो साइज़ है वो परफेक्ट आएगा। यहाँ पे हमारा कपड़ा कम था तो हमने उसकी पूरी कटिंग आपको नहीं दिखाया है। पीछे की साइड से जो भी हमने एक्स्ट्रा लिया है उसको हमने फोल्ड करके यहाँ पे अच्छे से तुरपाई करने के लिए फोल्ड कर लिया है। आप इसकी फिटिंग देख सकती हैं। कटोरी की जो फिटिंग है वो बहुत ही परफेक्ट आई है। आपका जो भी चालीस इंच का हैवी साइज़ है तो भी आप इस ब्लाउज़ को आसानी से बना सकती हैं। फिटिंग आपको हंड्रेड परसेंट आएगी। आप पूरे विश्वास के साथ फ्रेंड इसे आप बना के देखिएगा। यहाँ पे देखिए हमने डबल यहाँ पे पफ अटैच कर रहे हैं, आप इसको इसकी फिटिंग देख सकती हैं। यहाँ पे हमने तीन पफ अटैच किया है। ये हमारा जो पफ है वो छत्तीस इंच का है। यहाँ पे हमने तीन यहाँ पे अटैच किया है, आप इसकी फिटिंग देख सकती हैं। अच्छे से ये कवर हो जा रहा है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।